Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा how can you keep your ear healthy. But दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक हेल्थ रिलेटेड उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों इससे कॉमन क्वेश्चंस की कैसे हम हमारे कान की देखभाल करें एंड कैसे एक स्वस्थ एंड क्लीन कान हम रख सकते हैं। दोस्तों हम बात करेंगे पांच वो चीज़ें जो हमें एक healthy ear के लिए अवॉइड करना है। Number one, avoid high loud sounds. दोस्तों loud sounds always you should avoid it. आप चाहे कंसर्ट में हो, आप फैक्ट्री वर्कर हो, आप बहुत लाउड म्यूज़िक है, ये सब चीज़ें आपको अवॉइड करनी चाहिए। बहुत बार हम ईयरफोन या जो कंटिन्यू जो यूज़ में लेते हैं वो भी हार्मफुल है और आपको ऐसा लगता है कि मेरे को ज़रूरी है यूज़ करना, सो दोस्तों ईयरफोन और हेडफोन और स्पीकर, तीन चीज़ें में स्पीकर सबसे बेस्ट है। उसके बाद भी अगर आपको जो है यूज़ में लेना है तो आप ईयरफोन और हेडफोन में हेडफोन यूज़ लो, उसकी साउंड्स कम होनी चाहिए। दोस्तों लाउड साउंड से हमारा जो इंटरनल ear है, जो हमारी सेल्स हैं, जो हमारे को हेल्प करती हैं हियरिंग में, वो डैमेज हो जाती हैं। दोस्तों number two, avoid insertion any object inside the ear. दोस्तों बहुत बार कॉमन हैबिट है, मार्केट में कॉटन बड्स आती हैं, जब हम ऑफिस में होते हैं, ear जो हमारा जो की है, जो हमारा पेंसिल है, पेन है, दोस्तों हम ear के अंदर जो है वो क्लीन करते रहते हैं। दोस्तों ये हैबिट अवॉइड हमें करना चाहिए। उसका रीज़न है दोस्तों, we don't know what exact depth inside the canal, हमें ये पता नहीं कि कान के अंदर कितनी डेप्थ के अंदर उसको डालना है एंड बहुत बार जो है एक्सीडेंटली हमारे कान का जो है पर्दा है उसमें डैमेज हो जाता है। दूसरी बात है दोस्तों, जो ये सारी चीज़ें हैं they are not sterile, वो स्टेराइल नहीं है, हमारे ear में उसके कारण इन्फेक्शन हो जाता है। एंड बहुत बार क्या है, हम कंटिन्यू ये चीज़ जो हम इस्तेमाल करते हैं उससे जो हमारा गोड ने हमारा ear का क्लीन करने का जो ऑटोमेटिक जो सिस्टम बनाया है वो डिस्टर्ब हो जाता है। जो वैक्स हमारा अंदर से बन के बाहर आ रहा था वो पुश हो जाता है अंदर की तरफ और अंदर लेयर बाय लेयर वैक्स जम जाता है एंड अल्टीमेटली हमारे को फंगल इन्फेक्शन हो जाता है। सो दोस्तों avoid anything insertion in the ear canal. Number three, avoid running nose. दोस्तों एक healthy ear के लिए एक healthy नोज का होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको रनिंग नोज है, अगर आपको कंटिन्यू नोज के अंदर नेजल डिस्चार्ज रहता है, एलर्जी रहता है, पानी आता है, तो उसको ट्रीटमेंट कराना चाहिए। क्या रीज़न है? Because sir जब हम ब्रीदिंग करते हैं तो हमारा नोज़ जो है एक यूस्टेकियन ट्यूब से हमारे कान से जुड़ा हुआ होता है और जब हम ब्रीदिंग करते हैं तो टेन परसेंट एयर उस ट्यूब से हमारे कान का वेंटिलेशन करती है।
और जब ये वेंटिलेशन नेजल डिस्चार्ज के कारण और रनी नोज के कारण जो ब्लॉक हो जाता है तो ear में एक पॉपिंग सेंसेशन, ear के पर्दे के पीछे फ्लूइड एक्यूमुलेट हो जाता है एंड ear के अंदर भारीपन आ जाता है। आपने देखा होगा दोस्तों, जैसे ही आपको बच्चों को जुकाम लगती है, हम उनके कान के अंदर पेन स्टार्ट हो जाता है और उसमें पानी आना स्टार्ट हो जाता है। सो दोस्तों, avoid running nose. Number four, avoid deadly habits. क्या वो डेडली हैबिट्स हैं? Avoid smoking, avoid drugs, alcohol. दोस्तों, स्मोकिंग जो है that is the most dangerous ear के लिए। हमारा जो, हमारी जो हेयर सेल्स होती हैं जिससे हमारे को सुनाई देता है, जो हमारे सुनाई का सेंसेशन ब्रेन तक लेके जाते हैं, वो डैमेज हो जाते हैं। इसलिए avoid the smoking. Number fifth, avoid trauma on the ear. दोस्तों, बहुत बार जाने अनजाने में आपने देखा होगा, टीचर जो है बच्चे के मार देता है, हस्बैंड वाइफ में झगड़ा हो जाता है, या कई बार वैसे भी फाइटिंग में या रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट में जब हमारे कान पे चोट लगती है तो सबसे पहले हमारा जो कान का पर्दा होता है उसमें परफोरेशन हो जाता है, कान के पर्दे में छेद हो जाता है। दूसरा, हमारी जो हियरिंग सिस्टम है वो सडन डैमेज हो जाता है। तो दोस्तों, पांच ये चीज़ें हैं जो हमें डोंट यानी हमें नहीं करनी चाहिए एक आइडियली एक नॉर्मल healthy ear के लिए।